नमस्कार, मैं हूं दशरथ प्रधान और आप देख रहे हैं CHHOTANAGPUR LIVE। 2014 में एक दौर था जब मोदी की लहर आई, कैसा लहर आया जब कई सत्ता जो है उस लहर में बह गया। आज 10 साल के बाद झारखंड में एक ऐसा लहर देखने को मिल रहा है, Tiger jayaram mahto की लहर, जिसे सोशल मीडिया में सुनामी कहा जा रहा है। वो सुनामी को भांपने के लिए हम 200 किलोमीटर चलकर जमशेदपुर से आ, ये पहुंचे हुए हैं Giridih Loksabha क्षेत्र के अंतर्गत। ये कौन सा गांव है? गुंजरडी। गुंजरडी गांव पहुंचे हुए हैं और गुंजरडी गांव में सबसे पहले हम जो है उनके कार्यकर्ताओं से जुड़ रहे हैं, जो कार्यकर्ता लगातार 24 गांव का भ्रमण कर रहे हैं, बाइक रैली से लोगों से तक पहुंच रहे हैं और लोगों को समझाने का प्रयास कर रहे हैं, जयराम महतो की विचारधारा जन जन तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं, तो उनसे जुड़ेंगे। एक तरफ इंडिया गठबंधन कहे वो अपना न्याय पत्र जारी कर रही है, पैम्पलेट बांट रही है, एक तरफ BJP जब जा रही है तो गारंटी मोदी की गारंटी बांट रही है। आप लोग जब जा रहे हैं तो क्या समझा रहे हैं और जयराम महतो की जो सोशल मीडिया प्रोफाइल है वो प्रोफाइल से अलग क्या कुछ ज़मीनी हकीकत है, यह हम जानने का आज प्रयास करेंगे। तो क्या नाम हो आपका दादा?
जी, मेरा नाम दिलीप कुमार महतो हुआ। जैसे <clears throat> हम एक कार्यकर्ता के रूप में काम कर रहे हैं अपने पंचायत में, जैसे पंचायत अध्यक्ष भी हैं अपना पंचायत पंचायत का।
हम्म,
तो जैसे हम लोग डोर टू डोर जो चौबीस पंचायत जो हम लोग जा रहे हैं, तो हम लोग जैसे अपना समझा रहे हैं कि नौ युवक मान लीजिए हम लोग का कोई खड़ा कर रहे हैं, हम लोग पढ़ा लिखा हम लोग खड़ा कर रहे हैं।
हम्म, हम्म,
आप बहुत सारा तो देखे पहले पार्टी जो कर रही है सो तो हम लोग आज से बीस पच्चीस साल हम लोग का हो गया बुद्धि ज्ञान होते हुए, तो सब देख ही रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो हम लोग सोचे कुछ ना कुछ बदलाव होना चाहिए, तो वही सब बदलाव जो जैसे स्थानीय नीति वगैरह हो गया, ठीक है, और बहुत सारे मुद्दा है, कुछ विस्थापन का मुद्दा है, कुछ मजदूर का मुद्दा है, तो ये सब चीज़ लेके हम लोग आगे बढ़े हैं, इसी चीज़ सब कुछ समझा रहे हैं और आगे हम लोग की काम कर रहे हैं अपना।
हम्म, हम्म। Giridih Loksabha की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यानवे में यहाँ से झारखंड मुक्ति मोर्चा ने पहला सीट निकाला था। विनोद बिहारी महतो जो कि संस्थापक थे JMM के, उन्होंने जो है पहली बार यहाँ सांसद का सीट निकाली इस आपका Giridih Loksabha से। उस समय एक दौर था जब झारखंड अलग करने का जो है JMM ने जो है इसका पीड़ा उठाया था और अलग राज्य करने के लिए एक बड़ा आंदोलन छिड़ा और उसके बाद जो है आप देख सकते हैं JMM जो है सत्ता में काबिज है, आज आ, उनका सरकार भी चल रही है। वो बदलाव क्या इस बार देखने को मिला? एक नया मुद्दा, एक नया चेहरा और एक वही समाज से लोग।
जी हाँ, इस इस बार चुनाव में ज़रूर बदलाव का मिलेगा, देखने को मिलेगा।
हम्म,
इस बार जो युवा पीढ़ी जितना भी छात्र हैं वो इस माहौल को चेंज चेंज ज़रूर करना चाहेंगे।
हम्म। अच्छा, आप लोग लगातार, आप लोग जब आंदोलन चल रहा था तो आप लोग आंदोलन में भी साथ में थे?
जी जी जी, आंदोलन पूरा ऐसे हम लोग अढ़ाई तीन साल पहले भाषा आंदोलन जब हम लोग जब भाषा आंदोलन जब हुआ था, जो उस समय हम लोग हेमंत सोरेन का जब हम लोग पुतला दान किए थे, तो उसी समय से हम लोग जुड़े हुए हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
जो हम लोग मानव श्रृंखला किए थे नमाज से लेकर बोकारो तक, उस समय से और सभा और बहुत अनगिनत सभा में हम लोग पूरा ये किए भाग लिए हैं, बहुत बहुत सारे।
हम्म, हम्म।
आज से हम लोग मेहनत नहीं कर रहे हैं, हम लोग अढ़ाई तीन साल से मेहनत कर रहे हैं।
आज से जो है JBKSS जैसे कि बात करें तो JBKSS जो है आंदोलन से निकलकर आज एक राजनीतिक पार्टी में उभर चुकी है, तो बीते दो साल में क्या कुछ बदलाव आप लोग देखें?
जी, मजबूरी है हम लोग का राजनीति में आना। हम लोग देखें, हम लोग भविष्य हम लोग को देख रहे हैं खतरे में है। जब देखिए हम लोग एग्जाम देने के लिए जाते हैं, जब एग्जाम दे के आते हैं, जब आते आते घर आते आते जान बोलते कि कैंसिल पेंट पेपर लीक हो गया, कैंसिल हो गया, ये कहाँ भाई मतलब।
हम्म
तो देख रहे हैं तो हम लोग आज से नहीं पाँच दस साल से देख रहे हैं कि ये सब तो बहुत कॉमन चीज़ आदमी कर दिया है, खिलवाड़ कर रहा है नौजुवक लड़का से, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, हम तो यही समझ रहे हैं अपना आप।
हम्म हम्म। तो जिस तरह आंदोलन में तमाम युवा जुड़े हुए थे, अब आप लोग युवाओं के साथ जो है बूढ़े बुजुर्ग, माताएं बहनें, छोटे बच्चे सभी के पास आप लोग जो है जा रहे हैं, उनसे जो अपील कर रहे हैं, क्या कुछ उनके तरफ से क्या कुछ समझ में आ रहा है? सिर्फ युवा ही जुड़े हुए हैं कि युवाओं के साथ अब परिवार भी जुड़ने लगा है आपके पास विचारधारा के साथ?
नहीं नहीं, निश्चित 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 तौर पे युवा तो जुड़े हुए हैं। अगर युवा जुड़े हुए हैं तो उसका फैमिली इतना कैपेबल है युवा कि अपने फैमिली को पूरी तरह समझा सकते हैं, क्योंकि युवा घर में सबसे पढ़े लिखे होते हैं और वो घर को समझा सकते हैं। और जयराम दा आने से हम लोगों में ये हु, हुआ है कि चौबीस सालों में जो सभी राजनीतिक पार्टियां हम लोगों को जो ठके हैं, उनका एक एग्जाम्पल सेट किए हैं कि यानी that means you can say that, कह सकते हैं कि पॉलिटिक्स का वो जयराम दा डिफिनेशन को ही बदल के रख दिए। पहले पॉलिटिक्स मतलब हम लोग समझते थे कि सिर्फ सड़क, नली, पुल, पुलिया, यही सब हम लोग पॉलिटिक्स समझते थे। लेकिन अभी ऐसा है कि उससे भी बढ़कर कुछ पॉलिटिक्स होता है, जिसमें अगर सदन में जाएंगे तो वो हम लोगों के नीति बनाएंगे, नियम बनाएंगे, जिससे युवा युवा आगे उसका रास्ता तय होगा और युवा का रास्ता तय होगा और जहाँ से बेरोजगार से जुड़ेंगे युवा।
जब युवा निकल के जाते हैं घर से तो हमेशा माँ बाप ये कहते हैं कि तुम ये सब राजनीति में क्यों जा रहा है, अपने पैसा का तेल जलाकर। आज आप लोग निकल रहे हैं तो क्या माता पिता आप लोग का मना नहीं करते हैं कि आप लोग जो है अपना पैसा खर्चा करके जो है एक राजनीतिक दल में जा रहे हैं?
बिल्कुल घर के माता पिता मना नहीं करते हैं, इसलिए क्या है कि माता पिता भी समझ चुके हैं कि जितना भी राजनीतिक पॉलिटिक्स था जो अभी हम लोग का भविष्य में जो है, अभी हम लोग का संसद माननीय चंद्र प्रकाश चौधरी जी हम लोग की यहाँ लेकिन देखिए कुछ काम ही नहीं किए हुए हैं।
हम्म।
तो हम लोग चाहेंगे कि नौजवान को सदन में भेजें और हम लोग के लिए कुछ काम करें, क्या कि हम लोग झारखंड में बहुत रोज़गार है, लेकिन यहाँ पर जितना झारखंडी हम लोग हैं बेरोज़गार, उतना मतलब सब बाहर जाते हैं काम करने के लिए, अपना रोजी रोटी करने के लिए, लेकिन यहाँ पर नहीं है वो चीज़। वो चीज़ को हम लोग ले दे के इसी की ले दे के हम लोग जयराम महतो को हम लोग समर्थन करते हैं और हम लोग करते रहेंगे आगे।
तो चंद्र प्रकाश चौधरी जी AJSU से हैं, जो कि बी पार्टी है BJP की। एक तरफ इंडिया गठबंधन से जो है मथुरा प्रसाद महतो जी जो है खड़े हो रहे हैं। तो इंडिया गठबंधन भी इस बार उनका भी मैनिफेस्टो में कहा जाए तो रोजगार और महंगाई को लेकर वो टारगेट कर रहे हैं, बेरोजगारी और महंगाई को लेकर। बेरोजगारी को लेकर वो भी टारगेट कर रहे हैं कि हम जो है रोजगार देंगे, हम युवाओं को सशक्त करेंगे, हम साढ़े आठ हज़ार रुपये महिलाओं को देंगे। तो ये ये चीज़ें जो है दिमाग पे जा रही है लोगों को, उन लोगों के दिमाग से आप लोग किस तरह जो है उसको हटा के अपना डालने का प्रयास कर रहे हैं, क्या कुछ कर रहे हैं आप लोग?
जी बिल्कुल। और
क्योंकि वो इतने बड़े पार्टी हैं, इस लेवल से बड़े बड़े कार्यक्रम कर रहे हैं, लोगों तक समझाने का प्रयास कर रहे हैं, बुझा रहे हैं, जैसे साढ़े आठ हज़ार देने की सीधी सीधी बात कर रहे हैं, राहुल गांधी टकाटक जाएगी अकाउंट पे, जो महालक्ष्मी योजना के तहत वो बता रहे हैं, ऊपर से बेरोजगार युवाओं को जो है देने की बात कर रहे हैं, भरता देने की बात कर रहे हैं, रोजगार देने की बात कर रहे हैं, गारंटी देने की बात कर रहे हैं, और आप लोग भी रोजगार पर ही बात कर रहे हैं, फिर कैसे अलग हुआ है?
जी बिल्कुल, ऑलरेडी हम लोग उनको यानी कि BJP गठबंधन को ऑलरेडी हम लोग 20 साल ऑलरेडी पहले मौका दे चुके हैं, ठीक है।
हम्म।
उनसे और JMM गठबंधन को हम लोग झारखंड में वो 5 साल लगभग दे चुके हैं। यानी कि हम लोग पहले जो सत्ता में थे, यानी जितनी भी पार्टी है जैसे कि BJP, JMM, AJSU, सबों को हम लोगों ने मौका दे चुका है, ठीक है।
हम्म।
तो हम लोग एक नए सिरे से देखें कि उन लोगों से कुछ हो नहीं रहा है, तो अब हम लोग एक न्यू ऑप्शन मिला जयराम दा के रूप में, तो उस न्यू ऑप्शन को हम लोग पूरे हाथों से, अच्छे हाथों से हम लोग दबोच के उनको ऑफर देना चाहते हैं और सदन में भेज के हम लोगों को नीति नियम बनाएंगे जिससे हम लोग झारखंड का भविष्य सुधरेगा।
हम्म। जो तीनों कैंडिडेट है, आपसे जानने की प्रयास करें, जो तीनों कैंडिडेट हैं सब महतो समाज से, कुर्मी समाज से हैं, तो जो चंद्रप्रकाश चौधरी जी हैं उनके भी कुछ कट्टर कैडर समर्थक हैं और मथुरा प्रसाद महतो जी के भी हैं, उनके भी हैं और आप लोग के भी हैं।
जी। जी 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 जी। हाँ हाँ, कैसे नहीं सबका है, उसका भी है, उसके भी, मेरे भी है, मेरे गांव में तीनों का है।
समाज समाज बट रहा है, समाज तीन तरफ बटेगा तो फिर किस तरह जो है निर्णायक होगी आप लोग की जीत होने की सुनिश्चित कैसे करेंगे इसको?
हाँ जी जी। देखिए <clears throat> अगर हम तो ये वो सबको भी निंदा नहीं करेंगे, उसका भी सबका कैडर है। और जहाँ तक बात है उस सब का भी वोट आएगा, लेकिन परसेंटेज कम रहेगा, ये चीज़ जानते हैं।
हम्म हम्म
जैसे कि मान लीजिए इतना दिन से पार्टी का जो काम कर रहा है तो भाई जो समझिए तो उसको तो वोट देना ही है, तो बस वही रह जाएगा।
हम्म जो समर्पित हैं। हम्म
हमको हम देख रहे हैं अपना विवेक, और जहाँ तक हम पूरा फील्ड दौड़ा किए हैं, जो वोटर का जो रूट है, जैसे सर हम लोग जब हम लोग रोड रोड से जाते हैं तो जो वहाँ पर जो एक रोड से दूसरा रोड होता है तो वोटर सब एक रूट में अलग हो गया है, सब कार्यकर्ता सब एक रूट में बच गया है।
हम्म।
तो जाहिर सी बात है कि दोनों का कार्यकर्ता सब जो भी वोट आएगा वही परसेंटेज रहेगा उस सबका, और जो बाकी रह जाएगा वो सब जयराम महतो का रहेगा।
हम्म। देखिए, आप लोग लगातार सभा कर रहे हैं, लगातार रैलियां कर रहे हैं, बाइक रैली कर रहे हैं। आ, ये तर्क दिया जा रहा है कि उन्नीस सौ इक्यानवे में जब सुरेश सिंह बेसरा जी ने भी जब हुंकार भरा था बहत्तर घंटा का, तब भी काफ़ी भीड़ हुई थी, लेकिन वो भीड़ कन्वर्ट नहीं हो पाई वोट पे। तो ये जो सोशल मीडिया में भीड़ दिख रही है ये कन्वर्ट नहीं होगी, ये आरोप लगाया जा रहा है, बताया जा रहा है ये।
जी सर देखिए हम लोग प्रयास कर रहे हैं अभी तो हम लोग फ्यूचर देखे नहीं है, प्रयास देखिए हम लोग का सफल होते हो जा रहा है।
हम्म। हम्म।
और हम लोग का जो मंगल का दिन है, हम लोग को मंगल कामनाएं हैं, ये चीज़ जान लीजिए सर।
हम्म।
इक्कीस तारीख को सुनवाई था वो भी मंगल का ही रहा, सात तारीख का भी तो मंगल ही रहा, और चार तारीख का भी हम लोग को मंगल ही है, तो मंगल ही मंगल ही होगा।
हम्म। हम्म।
हम लोग हम लोग पूरा विश्वास है और आशा है, हम लोग जान रहे हैं।
तो इस बार गिरिडीह से जयराम महतो निकल रहे हैं और साथ में कहाँ कहाँ से आप लोग लग रहा है कि नहीं इस बार जो है हम लोग जेबी कैसे निकाल पाएंगे, जो सही जमीनी बात किया जाए तो।
जी देखिए हम लोग देखिए जहाँ तक हम लोग कैंपेन तो नहीं किए हैं, लेकिन जहाँ तक हम लोग अपना कार्यकर्ता से प्रचार प्रसार से पता कर रहे हैं, हजारीबाग भी देखिए हम लोग कंपेन में रहेंगे, जहाँ तक निकालने का पूरा संभावना है हजारीबाग, ठीक है।
हाँ, वही संवाद जो है सुन रहे हैं। हम्म। हम्म।
रांची भी है, रांची भी लग रहा है, जैसे कि उधर थोड़ा हम लोग का मतलब ज़्यादातर मतलब टाउन को टाउनशिप में से लेकर बस्ती तक वोट आ रहा है, तो हम लोग जान रहे हैं कि वहाँ भी हम लोग निकाल सकते हैं, ये हमको संभावना है।
हम्म। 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 तो किस तरह का लग रहा है कि किस तरह के वोटर्स जो है आएंगे, क्योंकि जिस तरह बिजनेस क्लास के पीपल हैं उन्हें महंगाई बेरोजगारी से कोई ज़्यादा नाता नहीं है, जो लोग बिजनेस क्लास के हैं उन्हें रोजगार से भी नाता नहीं, तो किस तरह के वोटर्स लग रहा है कि अब लोग जो है इस इस इस
जी जी कन्वर्ट करेंगे हम लोग। देखिए देखिए मेन बात है ना कि वोटर तो हम लोग कन्वर्ट हो गया है सब, हम लोग सिर्फ जीत का आप लोग अंतर हम लोग तय कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
आप हम लोग को उतना परेशान नहीं करना है, हम लोग जीत का अंतर सिर्फ हमको तय कर रहे हैं, देख रहे हैं कि कितना हम लोग जीत, कितना वोट से हम लोग जीत रहे हैं, उस चीज़ का हम लोग जीत तो हम लोग पहले ही चुके हैं हम लोग।
हम्म। ठीक। तो इसी के साथ गुंजरडी के गांव में आज आए हुए थे हम जो है कार्यकर्ता जो है लगातार ये 24-25 गांव में लगातार भ्रमण कर रहे हैं और सभाएं कर रहे हैं, बाइक रैली कर रहे हैं। तो इनसे जानने के प्रयास किए कि ये जब जा रहे हैं गांव में तो क्या कुछ गांव वालों को समझा रहे हैं और क्या कुछ गांव का ज़मीनी हकीकत है जो सोशल मीडिया से अलग क्या कुछ गांव में ज़मीनी हकीकत है। और इस बार जो है क्योंकि लड़ाई जो है तिकोनिया लड़ाई और बड़ी ज़बरदस्त लड़ाई इस बार गिरिडीह की देखी देखी जाएगी और झारखंड में सबसे चर्चित सीट है, सबसे चर्चित सीट है गिरिडीह का सीट। तो क्या कहेंगे, जैसे कि हम पुनः फिर से आएंगे, हम अंत कर रहे थे लेकिन हम पुनः जब आप आए तो हम ये जानने के प्रयास करेंगे। आप भी कार्यकर्ता हैं?
जी जी।
लगातार आंदोलन से जुड़े हुए थे या फिर
नहीं नहीं, भाषा आंदोलन से ही थे।
भाषा भाषा आंदोलन से ही जुड़े हुए हैं?
हाँ जी जी, और भाषा आंदोलन से थे और बीच में इधर हमारी पढ़ाई भी चल रही थी और इधर बीच बीच में आंदोलन भी चल रहा था।
हम्म
मतलब हम लोग Tiger jayaram mahto के मतलब नक्शे कदम पर ही चल ही रहे थे।
चल रहे हैं।
हाँ
अच्छा, तो गांव-गांव आप भी जा रहे हैं, प्रचार प्रसार कर रहे हैं, ठीक है।
जी जी।
तो क्या जो सोशल मीडिया में जिस तरह की दिख रही है, हम भी यही सोशल मीडिया को देखते हुए आए हैं यहाँ दो सौ किलोमीटर से दूर चलकर ये जानने के लिए कि गिरिडीह की ज़मीनी हकीकत क्या है।
अच्छा अच्छा।
जब आप लोग जा रहे हैं, देख रहे हैं, जब सभाएं कर रहे हैं, JMM भी कर रही है, इंडिया गठबंधन भी कर रही है, एक तरफ जो है AJSU पार्टी BJP भी कर रही है, बाइक रैली वो लोग भी निकाल रहे हैं, आप लोग भी निकाल रहे हैं, क्या अंतर है, क्या कुछ समझ में आ रहा है, क्या कुछ बदलाव इस बार अलग कुछ समझ में आ रहा है?
हाँ। हम्म।
एक जब बदलाव होता है एक दौर में, जब दशक में एक बदलाव आता है, जिस तरह 2014 की हमने बात की मोदी लहर की, एक तरफा जो है देश एक तरफा चलता गया, बाद में बहुत कुछ बदलाव हुई लेकिन एक तरफा चलता गया, तो क्या बदलाव नजर आ रहा है आप लोग को, वो समझ में आ रहा है?
देख हम्म हम्म। आप जैसे सोशल मीडिया के माध्यम से जो भी देख रहे हैं कि मतलब लोगों का क्या रुझान है, आप पिछले मतलब लगभग डेढ़ दो सालों से ये झारखंड में बदलाव की लहर मतलब लोगों के जहन में चल रही है कि इस बार हम लोग को माई माटी की जो भी लड़ाई चल रही है झारखंड के हित में, चाहे तेईस सालों का झारखंड हो चुका है, लेकिन हम लोग के यहाँ जो पलायन का सिलसिला है वो रुका नहीं है।
हम्म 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 हम्म।
लोगों में जो शिक्षा के प्रति जो ये भावना है, जो भी शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, लेकिन फिर भी लड़के लोग बेरोजगार हैं।
हम्म।
अगर महिलाएं को देखें तो महिलाएं मुखर रूप से राजनीति के क्षेत्र में नहीं आ रही है।
हम्म।
अगर आप दूसरे मतलब क्षेत्र में जाएं, स्वास्थ्य की सुविधा है, चाहे रोड कंस्ट्रक्शन या फिर परिवहन की सुविधा को लेकर चले, तो मुझे नहीं लगता है कि ऐसे कोई राजनेता या तो फिर जननेता मतलब इस बात को सदन में या तो फिर कहीं भी सड़क में मतलब झारखंड की जो मुख्य मुद्दे हैं वो प्रमुखता से रखते हैं।
हम्म। हम्म।
और हमारे जयराम महतो मतलब लगता है कि पिछले ढाई तीन सालों से जो जिस बात को लेकर वो चल रहे हैं, लोगों को जगा रहे हैं, जागरूक कर रहे हैं, तो उनके बात बातों में लोग भरोसा है और उनको लग भी रहा है कि बदलाव की लहर में जो जिस आदमी और जिस व्यक्ति पे वो भरोसा कर रहे हैं वही उनकी मतलब एक आखिरी आस है और हम लोग उस पर प्रयासरत हैं।
हम्म।
सभी Giridih Loksabha के क्षेत्रवासी इस बात के लिए एकदम मुखर और मतलब एकजुट हैं कि इस बार हम लोग को हर हाल में Giridih Loksabha क्षेत्र से ऐसे प्रत्याशी का चयन करना है जो यहाँ के हक, अधिकार और हित के बारे में बात करता और उसके लिए लड़ाई लड़े और वह बात सदन के अंदर दिल्ली तक जानी चाहिए ताकि लोगों को ये बात पता चले कि झारखंड एक छोटे से राज्य में यहाँ के जो ज्वलंत मुद्दे हैं उनको लोगों तक और उनके लोगों के सदन तक, जो सदन जो बना है आखिर लोगों से बना है, यहाँ के आदमी से बना है, तो इस लोकतांत्रिक देश में हमारा भी एक जो मुद्दा है छोटे से राज्य का, उस मुद्दा को कैसे प्रमुखता से मतलब सदन में जो हमारे मतलब सत्ता पक्ष या विपक्ष के जो भी हैं नेता, वो किस स्तर पर मतलब जगह देंगे इस बात को, ये भी।
हम्म। हम्म। जयराम महतो यदि जाते हैं संसद में तो आपने देखा होगा कि बीते कुछ महीनों में जिस तरह आम आदमी पार्टी ने सदन के बाहर जो है हंगामा किया, उनकी भी सुनी नहीं गई, बहुत सारे छोटे छोटे पार्टियां जो है प्रोटेस्ट की लेकिन सदन में उनका नहीं सुना गया। तो जयराम महतो अकेले जाएंगे या दो तीन जन मिल के जाएंगे तो क्या बदलाव हो जाएगा? सदन में उनका आवाज़ सुनी जाएगी या फिर कोई कोने में बैठ के वो रह जाएंगे, ऐसा प्रतीत होता है?
देखिए, सदन में कुल सदस्यों की संख्या 545 है।
हम्म, पाँच सौ तैंतालीस उसमें झारखंड।
मान लीजिए मतलब अभी दो एंग्लो इंडियन की जो सदस्यता है वो संविधान संशोधन के तहत हटा दिया गया है कि अब वो दो जो भी आएंगे वो राष्ट्रपति मनोनीत नहीं करेंगे।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन अभी 543 जो निर्वाचित सदस्य जाएंगे, अगर हमारे क्षेत्र से झारखंड एक छोटे से क्षेत्र से निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में एक या दो सीटें भी जाती है तो हमारे जो ज्वलंत मुद्दे हैं, ज्वलंत मुद्दों को एक या दो सीट से मायने में और उस बात पे प्रमुखता मतलब नहीं रखना चाहिए कि एक ही दो सीट मायने है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बात वहाँ पे ज्वलंत मुद्दों की होनी चाहिए कि आखिर उस बात को रख कौन रहा है, चाहे वो सत्ता पक्ष का सदस्य हो, विपक्ष का पक्ष मतलब सदस्य हो, या तो फिर निर्दलीय प्रत्याशी का कोई सदस्य हो, जो अपनी बात को या तो फिर राज्य हित का हो, राष्ट्रीय हित का हो, अगर जन जन का बात को अगर वो नहीं रखेगा तो फिर जानेगा कैसे कि हमारी बातें मतलब कहाँ तक पहुँच रही है, कि लोगों की बातें केवल यहीं तक रह जा रही है, रोड तक ही रह जा रही है, उस बात पर कुछ अमल हो, हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है, ये भी जानना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
रही बात आम आदमी पार्टी की, तो सब दल के अपने अपने नीति नियम होते हैं, वो अपने स्तर से बात रखेंगे, लेकिन हमारे जयराम महतो पे जो लोगों की आशा है, हमें लगता है कि मतलब वो प्रमुखता से अपनी बात को रखेंगे और उन पे हमें भरोसा है कि जो भी यहाँ की जो पीड़ा और चीख है झारखंड में, वो मतलब अच्छे स्तर पर वहाँ पे मतलब प्रमुखता से रख पाएंगे।
हम्म। हम्म। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का जुड़ने के लिए और हमें जो है आप जैसे कार्यकर्ता स्तर पर आप जा रहे हैं, आपने सभी जो है खुल के बात बताई क्या कुछ है रख रहे हैं। आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। लगातार चैनल से जुड़े रहिए। सहयोगी दीपक महतो के साथ मैं दशरथ प्रधान, सरायकेला से।